प्रवाइज करेंगे के हमने लास्ट क्लास के अंदर क्या कर लिया था दो मिनट लेंगे रिवीजन में उसके बाद हम आज आगे के पॉइंट्स पर डिसकुस करेंगे कि क्या क्या करना है तो सर लास्ट पॉइंट की लास्ट की हम बात करें तो हमने क्या कर लिया था लास्ट क्लास में सबसे पहले तो हमने अबाउट सबजेक्ट के बाद मेंली यहां से हमने देखा था कि sir income tax है tax के अंदर दो पार्ट है हमारे एक है direct tax, एक है indirect tax although मैं एक चीज़ clear कर दू वीडियो पहले से मैंने upload कर लिया जितने बच्चे live class में वीडियो upload कर दी है मैंने application के अंदर वो देख सकते हैं उसी को मैं फटा-फट quickly revise कर रहा हूं तो income tax हम पढ़ रहे हैं tax tax के कितने तरीके हैं दो तरीके का tax है sir एक था हमारा direct tax और एक था indirect tax sir direct tax क्या होता है जो किसी person को directly government को tax deposit करना होता है उसे हमने क्या नाम दिया था direct tax indirect tax का मतलब मैंने बताया था कि जो person directly government को deposit नहीं करता indirectly सरकार को जमा करता है उसे indirect tax कहता है जैसे मैंने इसका example लिया था chips आप 8 रुपे का chips है 2 रुपे का उस पर tax होता है तो उस पर लिखा होता है inclusive taxes तो आप दुकानदार को 10 रुपे देते हो लेकिन दुकानदार की जिम्मेदारी बनती है कि वो 8 रुपे गवर्मेंट से direct connect नहीं हो रहे तो उसको बोलते है indirect tax या फिर बोला जाता है GST आपने देखा होगा जब भी आप खाना खाने जाओगे मैकडॉनल्ड में जाओगे या कहीं पर भी आप गए होगे कोई समान आपने लिया होगा mobile phone लिया होगा तो आपने वहाँ पे बिल के अंदर देखा होगा 5% का almost GST 55% होता है कहीं कहीं पे 99% होता है तो इस तरीके से टेक्स इस है तो आप टेक्स का पैसा दुकानदार ने आपसे वसूला तो आपने दुकानदार को दे दिया लेकिन ये टेक्स दुकानदार के pocket में नहीं जाएगा गवर्मेंट के पास जाएगा तो आप ही गवर्मेंट को टेक्स दे रहे हो इसका लिए इसका नाम पढ़ गया indirect क्यूँकि आप गवर्मेंट के पास direct नहीं जा रहे सर इंडारेक्स का दूसरा नाम अगर देखा जाए अब हो गया है GST जो कि हमें नहीं पढ़ना हमारे slayvers का पार्ट नहीं है हमारे slayvers का पार्ट क्या है सरस्रिफ और सिर्फ direct tax है जिसके अंदर source of income हमने देखा था heads of income के हम direct tax के अंदर क्या क्या पढ़ेंगे salary से income होता है तो उस पर tax कैसे calculate किया जाए rent से income होता है तो उस पर tax कैसे calculate किया जाए business से income होगा तो इसके अंदर दो हो सकता है goods या service से कैसे tax calculate होगा fixed assets बेचने पे या फिर आपका lottery और other head में डाला था इसके अलाबा इसको help करने के लिए बड़े सारे chapter भी है जैसे clubbing of income setup and carry forward या फिर deduction यह हमारे basically क्या है chapters है इसके बाद हम ने देखा था क्या कि हमारा tax जो है वो बनता कैसे है हमारा tax 1961 में बना हुआ है इतना पुराना है फिर भी हर साल क्या हो जाता है चेंज हो जाता है इसके बाद हमने देखा था कि आपका basic terms बेसिक terms में सबसे पहले हमने देखा था previous year सर previous year कौन सा होता है और एक देखा था हमने assessment year जिसकी theory हम अभी cover भी करेंगे सर previous year क्या होता है जिस साल पैसे को कमाया जाता है उसे बोलते है previous year और जिस साल बैट के उस income को calculation किया जाता है उसको क्या बोलते है assessment year assessment year हमेशा बारा महिने का होगा previous year can be 12 month और less than 12 month तेरा महिने का नहीं हो सकता ठीक है न इसके बाद सर हमने देखा था कुछ इसके exception cases जिसको मैंने बोला था मैं आपको notes में proper बता दूँआ जो कि हम आज discuss करेंगे last class हमारा यहीं तक था इसके बाद की कहानी अब start होने वाली है कि हम क्या पढ़ेंगे यानि जो हमने last class में किया था एक बार theory में भी देख लेते हैं फटा फट से read मार लेंगे और फिर to be continue हम आगे चलेंगे चलिए सर कुछ बच्चे काफी बच्चे आज जो enroll हुए है online courses के अंदर वो पुरानी वीडियो देख लेंगे कोई दिक्कत नहीं आएगी college के अंदर आपका regular का हो सकता है कि कुछ colleges में VK सिंधानिया book refer किया जा रहा है कुछ college में किया जा रहा है Greece आहुजा आप book को buy करिए मैं prefer कर रहा हूँ Greece आहुजा को और basically मेरा book का इतना ज़्यादा काम नहीं है क्योंकि जो भी questions मैं करवाऊंगा already आपको display पे दिखेगा जो भी question मैं करवाऊंगा वो एक तो आपको display पे दिखने वाला है और दूसरा second thing कि आपको जो एक्स्ट्रा question दिये जाएंगे already PDF format में आपको दे दिया जाएगा बाकी मैं जो question दूँगा ना वो जादा से जादा chances मान के चलो कि Greece आहुजा के question होंगे बाकी आप book कोई भी ले ले मेरे से पूछेंगे तो मैं Greece आहुजा को prefer थोड़ा सा करूँआ क्यूंकि इसमें question dependly अगर हम सिंघानिया और Greece आहुजा को देखें दोनों book अपने आप में best है मैं ये नहीं कह रहा कौन सा अच्छा बट सिंघानिया के अंदर थोड़े से tough questions है उसके अंदर C.A. के भी questions है उसके अंदर advanced level के concept clear हो तो अब बात करते हैं सर आगे continue हमारा topic क्या था सर previous year, assessment year मैं क्या बताने जा रहा था एक बार फटा फट से हम उसको देखते है जो बच्चे नए हैं उनको भी पता चल जाएगा और जो बच्चे पहले से हैं उनका थोड़ा सा revise हो जाएगा मैंने बताया था सर ख्यान से देखिएगा एक ये साल है इस साल का starting मैं बोलूँ अगर फ़र एक चार दो हजार 21 और अगर मैं ending की बात करूँ तो 31 तीन दो हजार बाईस आप इस पूरे साल पूरे year के duration में आप ये हमारा एक साल है आप इस पूरे साल के अंदर पैसे को earn करोगे और in fact मैं बात करूँ तो last day के ये वाला साल पता है कब खतम होता है 31 तीन दो हजार बाईस खतम हो जाएगा कब रात के बारा बजे यानि ग्यारा उनसट कहलो बारा बजे जब आपका new year स्टार्ट हो जाता है आपका मैंने बताया के पॉसिबल नहीं है कि आप इतनी जल्दी सेकेंडों में P&L बना लो और net profit निकाल लो और net profit निकाल के सरकार को text दे दो that is not possible तो सरकार ने क्या करा government ने थोड़ा सा आपके लिए benefit दिया कि सर आपको हम थोड़े time और देते हैं यहां पे जो कि हमारा अगला साल start हो गया एक चार दो हजार बाइस और end हो जाएगा हमारा 31,3,2,021 31,3,2,021 तो सरी सरी तेईस अब यहां से आपने जो पैसा यहां से यहां तक कमाया था जो पैसा उस पैसे को बोला गया कि आप यहां पे calculate कर लीजिए और calculate करने के लिए भी ऐसा नहीं बहुत जादा समय दिया गया calculate करने के लिए आपको सिर्फ 31 जुलाई तक दिया गया है आपको 31 जुलाई तक दिया गया है कि आप यहां से लेके यहां तक बैठ के calculation कर लीजिए इस calculation को करके क्या calculation sir net profit निकाल लिए ताकि आप क्या दे पाएं टेक्स तो simple सी बात है जब आप इस वाले tax को paid करने जा रहे हैं तो आपने income निकाला है लेकिन ये वाला साल तो sir हमारा दूसरा साल है income हम इस साल भले निकाल रहे हैं लेकिन जो सारी calculation है वो इस साल की नहीं है वो कौन से साल की है previous year इसका इसलिए नाम पढ़ी गया था क्या previous year और जिस साल हम calculation करते हैं इसको बोलते हैं हम assessment year assessment का मतलब ही dictionary में check करोगे तो मिलेगा calculate करना इसलिए इसका नाम क्या हो जाता है हमारा assessment year अगर मैं बोलू आपको assessment year की tax निकाल लिए तो आप 22 और 23 के income को नहीं ढूंडेंगे आप कौन सी income को ढूंडना चालू करेंगे इस income को ढूंडना चालू करेंगे जो कि हमने last class में देखा था मैंने ये भी बताया के सर ये बारा महिने का होता है और बारा महिने से कम का भी हो सकता है लॉजिकली अगर आपने business यहां start किया है तो previous year इतना ही होगा लेकिन assessment year तो पूरा ही माना जाएगा यहां तक simple सी बात है इसके कुछ exception है कि सरे exception क्या होते है अपवाद अपवाद का मतलब हमारा previous year ही कई बार assessment year बन जाता है कुछ exception है कौन-कौन से exception है चलिए हम उसको देखेंगे आराम से और फिर आगे देखेंगे कुछ बच्चों का कहना है कि सर वाट्सप गुरूप बगरा कोई वाट्सप गुरूप नहीं है जो application पर है वही गुरूप रहेगा आपका वाट्सप गुरूप को अलग से नहीं बनेगा यहां पर तो मैं सारी चीजे डिटेल बता दूंगा पहले ना हम थोड़ा पढ़ लेते हैं फिर सारे आपके question का answer दे दूंगा हाँ वाइस में दिक्कत आए network में दिक्कत आए तो आप जरूर कमेंट में लिख देना अगर clarity में दिक्कत आए ताकि मैं उसको फटा फट से resolve कर पाऊं चलिए majorly देखा जाए यहां तक करने के बाद यह एक theory basically theory क्या जो हमने अभी देखा था उसी को हम एक बार पढ़ लेते हैं और समझ लेते है question क्या है अपका define previous year पहले आप previous year को define करिए एक तो यह point पूछ रहा है इसके बाद कहता है income tax charge on income of previous year during the assessment year ठीक है assessment do you fully agree क्या है आप इससे agree करते है statement is not और यह exam में देखिए exam वालों ने तो line लगा दी इस question का 2010 ग्यारा बारा बारा तेरा चौदा इतनी बार आ गयी है जितनी बार exam में यह आ चुका है तो आपके भी exam में आने की पूरी probability बन दूए है खेक है न तो जो भी question मैं बताऊंगा आपको बता दूँगा इतने exam में आये हुए इसके आगे मैंने इसके अंदर डाले नहीं क्या बता है sir previous year को define करिए previous year को define क्या करा है इसने previous year mean the financial year immediately preceding the assessment year समझ में आई बात assessment year से जो just पहले होता है उसको previous year कहते हैं देखो कितना simple सा definition बता है previous year क्या होता है जो assessment year से पहले आता है उसी को आपको क्या करना है थोड़ा सा अच्छे language में लिख देना है for example in relation of assessment year 2019-20 immediate preceding financial year 18-19 और इसको समझाने की कोशिस कर रहा है तुम्हें समझ में नहीं आया अगर के previous year वो होता है जो assessment year से पहले आता है तो अब बोल रहा है हम समझा देते हैं मान लो अगला साल हमारा कौन से वाला है 19-20 तो पिछला कौन सा होगा समझे इसी को previous year बोला जाएगा तो देखो theory क्या होता है theory के अंदर आपको समझ में आ जाएगा तो लिखने में कोई दिक्कत नहीं है ठीक है यह हमेशा start जो होगा 1st April से होगा 2018 से और end हो जाएगा 31 March 2000 Sell the previous year in other words the year in which the known previous year जिस साल में हम income को क्या करेंगे उसी को हम previous year बोलेंगे मैं भी तो यही बोल रहा हूं इतने टाइम से जिस साल में पैसे कमाए जाएंगे उसी को क्या बोलेंगे हम previous year ठीक है अब कहता है कि previous year in case of new source of income यानि कोई newly business started है या new source of income है उसके लिए क्या होगा कहता है sir in case of newly startup business and profession जो भी setup होगा हमारा business जो चलाए जाएगा profession profession मतलब teacher वगरा के काम को profession में ले लेते हैं new source of income during the financial year जो भी हमारे financial year में start हुआ financial अब एक चीज़ ध्यान रखना जो हमारा financial year होता है और previous year बात एक ही होता है देखो previous year is equal to financial year ठीक है यानि जो financial year है यह आपने accounts के अंदर जितने भी year करें ना 31 March as on as या फिर आप जो भी लिखते थे वह सारा financial year लेते थे आपको याद होगा कि आपने accounts में अभी तक तो यह बात तो कभी सोचा ही नहीं था कि ऐसा भी कुछ होता है previous year और assessment year आपको जो साल दिया जाता था कर लिया जाता है तो हमारा यह ध्यान रखना है कि अगर financial year बोले जाए तो previous year ही बोला जा रहा है ठेक है चलिए सर यहां क्या कहता है newly income जो start-up business हो year ended financial year suppose a new business setup 10-3 मतलब मैं बता हूं इतनी सारी बाते कर रहा है ना साधारन सी सब्द में बता हूं तो भाईया previous year एक अपरेल को सुरू होता है 31 मार्च को खतम होता है लेकिन कोई business अभी नया है start हुआ है एक मार्च को start हुआ है तो उसके लिए तो previous year एक मार्च से 30 मार्च सिर्फ 30 दिनों कहीं बनेगा वही बात कर रहा है कि अगर कोई new business start है 10-3-2019 में तो previous year sell भी 10-3-2019 और end हो जाएगा 31-3-2019 वही बात बता रहा है आपको even though assessment year आपका 22 या even though आपका जो year होगा consist only कितने होंगे स्री 22 दिन है लेकिन इसी को आप क्या बोलोगे previous year ऐसा नहीं के year लगाने का मतलब ये हो कि 365 दिन ही हो समझे बात जिस साल के बीच में fall हो रहा है उसी को हम year लगा देंगे ठीक है आगे कहता है it means there will be the uniform previous year all the SSC अब एक word आगया सर SSC हम इसको समझेंगे SSC को इस पर star लगा देते हैं आज हम यही समझने वाले for all source of income कुछ इसके exception है जो मैं बताने वाला हूँ सर exception क्या है ये देखिएगा देखो अभी तक जितना भी देखोगे न तो मैं पढ़े के सिर्फ तसली के लिए आपके बता रहा हूँ लेकिन मैंने तो बहुत वही समझाया है कि सर previous year वो होता है जिस साल income कमाया जाता है previous year आ का बारा महिने का हो सकता और बारा महिने से कम भी हो सकता मोटा मोटी यही बाते हैं वहां से यहां तक इसने बोला है सर चलिए आते देखते हैं exception में है इसके अंदर exception का मतलब क्या है देखिए यह पूछा जाता एक्जाम के अंदर जो पूछा भी गया है normally income earned during the previous year it's charge tax during the assessment year यही तो मैं समझा रहा हूँ normally income कब कबाये जाता है previous year में लेकिन charge कब किया जाता है sir assessment year में करता है however there is certain exception to the rule इस rule का कुछ exception है the following cases of the libel to SSC tax in the same year in which income is earned exception का मतलब बता रहा हूँ कि कुछ cases में हमारे previous year और assessment year दोनों के हम आने जाते हैं same माने जाते हैं क्या क्या exception है sir मैं सिर्फ heading heading समझाओंगा notes डाल दूँगा आप पढ़ लेंगे क्योंकि मैं पढ़ के क्या करूँगा वो तो किताब पढ़ने वाली बात हो गई आपने मैंने जो पहले समझा है आपने देख लिया कि जो मैं बता रहा हूँ वही चीज़े लिखी है आपको पढ़ होगे तो समझ में आ जाएगी कहता है income of shipping business non-residence सर ये एक word आगया non-residence star लगा दिया मैं समझाओंगा non-residence होता है जो कि ship का business है माल लेते है USA से माल आया वो USA का ship business आप जानते हैं जिसे cargo वगएर बोलते है USA से माल आया अगर ऐसा कोई business है जो USA से चलके आया है और इंडिया में आएगा ऐसा ही होगा ना USA से चलके आए इंडिया में माल उता रहा है तो इंडिया से क्या लेगा किराया लेगा कमाया कहां से इंडिया से फिर वो USA चला जाएगा फिर कभी आएगा क्या वह वापस USA से सर नहीं आएगा हो सकता आजाए हो सकता ना आए तो उससे बोलते हैं भाई रुक जा पहले तो income tax भर और फिर जाएगा अगर वो शिप वाला बोलता है कि सर मैंने income tax पढ़ा है कि income earn in previous year taxable in assessment year मैं next year आके दूँगा तो उसके लिए ये exception बना दिया गया कि सर आपके लिए नहीं है वो वाली बात आप चले गए तो हम आप फोन लगाते रहेंगे लेकिन आप वापस तो आपको किराया मिला ना पैसे कमाए ना जितने पैसे कमाए चुप चाप उस पर टेक्स भर दीजिए आपके लिए कोई assessment year नहीं है तो ये किसका था income earn दूसरा क पर्सन मीन लीविंग पर्मानेंट इंडिया जो इंडिया से पर्मानेंटली छोड़ के जा रहा है अब कोई भी वेक्ति इंडिया से छोड़ के जा रहा होगा पर्मानेंटली पर्मानेंटली का मतलब समझते हो कि भाई अब नहीं आएगा वापस अब कैसे पता चलता है कि सर पर्मनेंटली जो उनका पासपोर्ट होता है ना पासपोर्ट पे लगता है वीजा जब वीजा लगता है तो वीजा लगाते टाइम पे घूमने के लिए जा रहे उसका अलग वीजा होता है नौकरी के लिए जा रहे उसका अलग वीजा लगता है आप पर्मानेंटली छोड़के जा रहें, उसका अलग वीजा होगा, सब चीजों का अलग है, तो आप जब तक फ्लाइट पे नहीं बैठ सकते, जब तक आप क्या नहीं दिखाओगे उसको पासपोर्ट, तो ऐसे सिचुएशन में, जब इंडिया से आप पर्मानेंटली जाओगे, तो वहाँ पे आप कभी एरपोर्ट पे जाओगे, या कहीं भी जाओ, इंडिया से जब बाहर बॉर्डर पे जाओगे न, वहाँ पे CISF, ये क्या है हमारा, एक मानलो, आर्मी का ही एक पार्ट है, आर्मी नहीं है, लेकिन आर्मी का ही पार्ट है, जो कि चेकिंग वगरा करते हैं, वो सबसे पहले बोलेंग, अधार कार लाओ, पासपोर्ट लाओ, सारी चार्ज़े लाएंगे, पासपोर्ट अरे तुम पर्मनेंटली बहार से जा रहे हैं इंडिया चोड़के, तो फिर त जाओ, इंकम टेक्स ऑफिरसर से लिखवा के लाओ, तब आपको फ्लाइट में बैठने देंगे, वो बोलता है, अगर कैसर मेरी फ्लाइट छूट जाएगे, कोई बात में, दुबारा टिकेट बनवा लेना, यानि जब वो आएगा, वो बोलेगा, अगर वो ये बोलता है, आपको अगली बार आने के लिए नहीं दिया जाएगा चांस, आपको अभी भरना होगा, टेक्स, क्यूं है, वाइल लॉजिकली भी देख लो, सोच लो, क्योंकि ये वापस नहीं आएगा, इंडिया का नुकसान हो जाएगा, टेक्स का, अगला पॉइंट है, इंकम अफ एओ पी, बी ओ आई, आटिफिशियल जुडिशियल परसन फॉर्मड अपर्टिकूलर इवेंट, मैं इसके इतने बड़े नाम जो दे रखें ने, ये नाम अभी हम समझेंगे, सबसे पहले हम समझ लेते हैं, इवेंट का क्या कह रहा है, कुछ ऐसे बिजनस होते हैं, जो short duration के लिए होते हैं, जैसे, माल लेते हैं, जन्मास्ट मी, अभी अभी जन्मास्ट मी गया है, जन्मास्ट मी कहीं organize हो रहा है, वहाँ पे मेले में सभी ने लगाया, क्या लगाया अपना install, पैसा कमाया, फिर कब आएगा वो, अगले जन्मास्ट मी में, तो उसका क् हर साल बाद आता है, हर साल नहीं आता है, कुछ ऐसे हमारे organization होते हैं, जो कि अब आप मान के चलो, जैसे world cup हो गया, world cup हर साल थोड़ी आएगा, किसी ने world cup के duration के लिए ही अपना install लगाया, पैसा कमाया, आप बोलेगा assessment year तो उसके लिए ऐसा नहीं है, उसे इसी time पे tax देना पढ़ेगा, यानि simple सी बात करें न, और बहुत आसान से बात, भाई, आपका business मना है, थोड़े दिनों के लिए, आपके लिए को assessment year वाला पंगार नहीं है, assessment year वाला उसी businessman के लिए जो लंबे समय तक काम करने वाला है, चीक है, आगे चलते हैं सर, अभी करेंगे, अभी करें किया गया है, income of person likely to transfer of property avoid tax, कुछ वेक्ति ऐसे करते हैं कि income न, अपना किसी और के नाम कर देते हैं, आज समझ में आ जाएगा, चलो इसको भी मैं star बना देता हूं, क्योंकि मैं न, इसलिए सारी theory नहीं करवा सकता, क्योंकि जब मैं सारे basic concept बता दूँगा, फिर आपको theory बह कर दिया, अब business आप कभी करोगे, discontinue मतलब business को बंद कर दिया, तो इस businessman को भी government बोलेगा, आप text दीजिए, अगर ये businessman बोलता है कि हम assessment year में calculate करेंगे, बोलेगा भाई, तेरे लिए क्या assessment year, तेरा तो business ही बंद हो गया, निकाल बैट के text, तुने business start किया था एक अपरेल को और तुने जुलाई में बंदी कर दिया, तो जुलाई से लेके मार्च तक क्या, तू tax calculate नहीं कर सकता, बना ले अपना balance sheet, balance sheet में ऐसे भी तेरा क्या होने वाला है, जल्दी से balance sheet P&L बना और अभी tax दे, तेरे लिए को assessment year नहीं है, तो ये highly important question है, जो कि exam में आएगा, अब पे हम आगे चलते हैं, to be continue, voice clear है, एक बार check कर लीजिए, तो हम आगे चलते हैं, जितने भी student है, चेक कर लीजिए, एक बार voice clear है, तो आगे, आज की class अब start होने वाली है, ये previous class का ही था actual में, है ना, हमने previous class में लिख लिया था, हाँ, loss हुआ तो हम वो भी बात करेंगे, loss हुआ तो अभी न थोड़े सारे, बहुत सारे सवाल होंगे, loss हुआ, AOP, KI, B, O, I, बस आज का मुझे time दीजिए, आज का मतलब जो भी 1.5 गंटे की class ले पाएं, फिर खतम कर देंगे, सारे doubts clear हो जाएंगे, चलिए, सबसे पहले हम बात करें न, कि tax कौन देगा, टेक्स देगा कौन, सबसे पहले कहानी, देखो मैं direct tax की बात कर रहा हूँ, यानि income tax कौन देगा, अगर मैं आप सभी से पूछूँ, कि आप income tax देते हो, तो maximum बच्चों का जवाब होगा, income tax, वो क्या होता है, हमें तो पता भी नहीं हम क्यों देंगे, अंजान हो बिल्कुल, हाँ जो कोई business अगर कर रहा हो, कोई student उनको थोड़ा बहुत आइडिया होगा, तो income tax कौन देगा, government जो था, वो government काफी time तक यही सोचता रहा, के income tax किस से ले, अगर वो second year college में चले गए, भाई, कौन-कौन टेक्स भर रहा है, नहीं भर रहा बताओ, वो बहुत लेगा, हम क्यों टेक्स दे, तो टेक्स लेने के लिए, कोई ऐसा कुछ तो हो, माप डंड के आप से टेक्स वसूल आ जाए, तो इसने बोला, भाई, हम टेक्स लेंगे, परसन से, हम टेक्स लेंगे, परसन से, अब परसन से टेक्स लेंगे, तो कौन से परसन से टेक्स लोगे, इसने बोला, के हम S.S.C. परसन से टेक्स लेंगे, इसका मतलब सर, एक मोटी-मोटी बात याद रखना, हिंदुस्तान के अंदर, मैं simple एक example ले रहा हूँ, अगर आपकी income, धाई लाक रुपए, अभी मैं simple सा example ले रहा हूँ, धाई लाक रुपए तक आपकी income होती है, सालाना, तो आप not able to pay tax, आप tax के दाइरे में आते ही नहीं, अगर आपकी धाई लाक, आपको याद हो, नूट बंदी के time में हर कोई अपने account में धाई धाई लाक ही डालने की कोशिस कर रहा था, अगर आप उस time पे थोड़ा सा याद करो, नूट बंदी हुई थी, तो हर कोई क्या कर रहे थे, पैसे एक account में नहीं डाल रहे थे, वो account में नहीं हो गई, तीन लाक सर, तो यू आप टेक्स देना पड़ेगा, तो अगर आपकी income धाई लाक या उससे कम है, तो हम आपका नाम जो भी है, सोनू, मोनू, वही नाम बुलाएंगे, लेकिन अगर आपकी income धाई लाक से उपर हो गया, तो हम एक आपको standard नाम दे देंगे, SSC, यानि जो व्यक्ति धाई लाक से उपर income कमाता है, income tax department उसको एक नाम दे देता है, तुम क्या हो, SSC, यानि SSC वो व्यक्ति है, जो की tax देगा ही देगा, समझ रहे हो बात को, यानि जो की tax देगा, और SSC कौन होगा, कोई ना कोई तो person होगा, तो जब हमें बताया गया कि tax देगा कौन, तो सबसे पहले बोला गया, person देगा, और person कौन होगा, SSC, person का मतलब मान लो राम है, राम एक person है, बट अगर इसकी income दो लाक चालिस अजार है, तो आप मुझे बताईए, comment में जवाब दीजिए, क्या राम SSC है, राम SSC होगा या नहीं होगा, नहीं होगा, तो दोनों चीजे condition फुल्फिल होना जरूरी है, क्या-क्या, अगर वो person भी होना चाहिए, और साथ के साथ क्या होना चाहिए, ऐसे से भी होना चाहिए, ठीक है ना, चलिए, तो जवाब आ गया, नो, छीक है, जब भी network का issue आए, जरूर बता दे कि मुझे लग रहा है है, कुछ दिक्कत सा, अब हमें समझना होगा, sir, person कौन होता है, तो income tax, income tax act, मैंने सरकार से पूछा, कि sir, अब ये बता दो person कौन होता है, तो उसने बोला person की जानकारी चाहते हो, तो आप section चले जाओ, पढ़लो आराम से, section 32, subsection 1, section 32, गलत लगत लगते है, 231, तो इसकी जानकारी section 2, subsection 31 के अंदर given है, हमें section पर ज्यादा ध्यान नहीं देना, अब एक बात हमेशा याद रखना, जितने भी definition, यानि आप पूछ रहे हो, sir, ये क्या है, तो इसका मतलब उसका definition पूछ रहे हो, आप पूछ रहे हो, ssc क्या है, मतलब उसका definition पूछ रहे हो, आप पूछ रहे हो, person क्या है, इसका मतलब क्या पूछ रहे हो, definition, आप पूछ रहे हो, income क्या है, इसका मतलब क्या पूछ रहे हो, definition, तो law के अंदर, कानून के अंदर, जब कभी भी आप definition पूछ रहे होगे ना, भी से ही 31 ते उसने डिफाइन किया से अब पर संब कोन उँगे वह देखते हैं ची के ना परसन में सिंपली बताया गया अगर हम पर वाथ करते हैं तिसे रखा गया बहुत सिंपल बात है अगर हम person की बात करें तो section to section 31 अब person से हमें समझ में आता है कोई individual आप देख रहे होंगे कोई individual इंडिवीजवल का मतलब सर अकेला वेक्ति अगर है अब जरूरी नहीं यहां male है तो कोई भी हो सकता है सर male female कोई भी हो सकता है राम सीता कोई भी माल लेते हैं यह राम है तो इसे भी person बोला जाएगा individual इंडिवीजवल के कर इंडिवीजवल मतलब कोई भी व्क्ति इसके बाद बोला गया कि अगर कोई company है आप देख रहे होंगे कोई भी कमपनी सर कमपनी क्या होता है जो कमपनी एक्ट में रेजिस्टर है तो इसको भी परसन बोलेंगे तो एक ये परसन बोला सरकार ने दूसरा इसको भी एक परसन का नाम दिया तीसरा पार्ट बोला गया अगर कोई partnership firm काम कर रहा है, तीसरा अगर कोई partnership firm है, तो उसे भी क्या नाम देंगे हम, उसे भी हम नाम देंगे, simply person का, यानि सर person है तो उसका एक separate entity होगा, आप में से कुछ बच्चों का pen card बन गया होगा, होगा pen card, ऐसे company का भी अपना अलग pen card बनता है, ऐसे partnership का भी अपना अलग pen card बनता है, तो अब हर किसी का pen card अलग अलग बन रहा होगा, यानि कोई ना कोई तो entity है, तो इसे बोला गया person, यानि देखो person को define किया उसने, person का मतलब दिमाज में एक आता है कि मैं और आप ऐसा नही है, person में कोई अकेला व्यक्ति भी हो सकता है, लड़का लड़की कोई भी हो सकता है, person के अंदर company भी हो सकता है, person के अंदर partnership firm में ध्यान रहे, person के अंदर जब कभी भी दो लोग मिल के काम करेंगे, तो लोग मिलके काम करेंगे जब कौन करेंगे दो लोग मिलके तो इसे भी person बोला जाएगा लेकिन ये होगा हमारा body of individual इसे क्या बोलेंगे सर body of individual बोलेंगे मगर सर यहां भी तो दो लोग मिलके जादा काम करते हैं तो इसको तो partnership पार्टनर्शिप फर्म बोल रहे हो, यहां दो लोग से ज़ादा मिलके काम करें तो इंडिवीज्वल बोल रहे हो, दोनों में फरक क्या है, इंडिवीज्वल का मतलब अकेला-केला, यह अकेला, यह अकेला, दो मिल गए, तो एक बाड़ी बन गया, इसे बोल दिया, body of individual फरक यह है कि income tax वाले बोलते हैं कि partnership हम आपको तब तक partnership का दरजा नहीं देंगे partnership का जब तक हम आपको नहीं बोलेंगे partnership है जब तक आपने क्या नहीं करा लिया हो registration 1932 act में अब हाल फिलाल में दो partnership होता है एक होता है हमारा partnership नॉर्मल एक होता है एल एल पी लिमेटेड लाइबलिटी पार्टनर्शिप जो की दो हजार एल एल पी जो की दो हजार आठ में अकॉर्डिंग आपने और लॉव अगरे में आया हो तो पढ़ाओगा नहीं तो आप पढ़ लोगे आप registered हो तो समझ में आया है सबसे पहले आप देखो क्या इसके अंदर और इसके अंदर फरक क्या है बस फरक यह यह यहां पे भी दो वेक्ति मिल गए लेकिन इसने registration करा लिया यहां पे दो वेक्ति मिल गए registration नहीं करवाए यानि अगर आपने partnership act के अंदर registration कराया है तो आपको बोला जाएगा partnership firm अगर आपने registration नहीं कराया दो दोस्त मिल के business स्टार्ट कर रहे हो जैसे कि अभी school के अंदर डेली school के अंदर केजरी वाल ने सबको दो-दो हजार रुपे दिये थे business करो तो वो partnership नहीं था अब दिये नहीं दिये वो पता नहीं जो भी दिये नहीं दिये कहा था कि business करो तो वो income tax के नजर यह से partnership firm नहीं था वो body of individual individual मैं ऐसा मैं समझना दो ही होंगे तीन च इसके बाद अब आते हैं तो इसको body of individual को short form में बोला जाएगा बी ओ आई पीछे यह word आया था किसी ने पूछा भी था तो हम सारी बाते धीरे फिर पीछे जाएंगे कोई बात नहीं थीक है ना body of individual यह क्या है यह एक अलग person है यह अलग person है यह अलग person है यह अलग person है इसके बाद मैंने एक सामने आपके सामने क्या है mcd नगर निगम ठीक है ना mcd अब कुछ ऐसे organization देखो हम अकेले business कर रहे हैं तो हम होगे इंडिविज्वल यह salary कर रहे हैं इंडिविज्वल कंपनी जिसने registration करा रहा है वो भी इंकम कर रहा है टेक्स देगा सर इसके बाद अगर हम दो लोग मिलके काम कर रहे है रिजिस् मैंने एक example ले लिया mcd जिसको हम बोलते है local authority local authority या LA बोल दो आप ऐसा जो कि आपका कानूनन specially एक special दरजा दिया गया है ऐसे organization को बोलते है local authority तो उसको भी सरकार को text देना होता है तो section two section 31 में इसको भी क्या नाम दरजा दिया गया है इसको भी एक मान के चलो के एक respect दिया गया है कि आप भी क्या हो person टोटल साथ person होते हैं ध्यान लगना तोटल कितने person होते हैं साथ अभी तक कितने होगे सर अभी तक होगे तीन के बाद चार और एक हो गया पांच सर एक होता है हमारा एक होता है चलिए सबसे last में लेगे एक word और आया था ए ओ पी देखिए आप ध्यान दीजिए आपने कहा कि सर ये person है और ये person है ये person है ये person है ये person है ऐसा possible है आप बताना मुझे अब बता रिलाइंस लिमिटेड जो है रिलाइंस लिमिटेड ये क्या है company क्या एक person होगा income tax के इसाफ से अभी आपको पता होगा कि रिलाइंस लिमिटेड ने गूगल के साथ contract किया है कि हम और आप मिलके phone या अपना एक android system develop करेंगे कई वार ऐसा होता है कि दो company मिल जाती है बोलते हैं कि हम ये आम स्टार्ट करेंगे तो देख लो ये भी एक person है और ये भी एक person है Google भी एक क्या है उसका भी entity या मान लेते हैं Reliance Limited ने क्या करा MCD से tie up किया कि भाई जो तुम्हारे पास worker है न उस worker को हम recruit करेंगे या तुम्हें इस से tie up कर लिया जितने भी तुम्हारे पास system है MCD के अंदर जो भी तुम्हारा मान लेते हैं वीकल्स है या टाटा से tie up कर लिया दो person आपस में मिलके काम करना start करते हैं या अलग-अलग person इसका मतलब sir ये दोनों मिलके काम कर ले या ये दोनों मिलके काम कर ले या अलग-अलग दोनों का business होगा business model ही अलग होगा लेकिन थ आप पता ने news देखते हो नहीं देखते हो lockdown के अंदर तो बड़े चर्चा में था कि Reliance के अंदर Facebook ने पैसे लगाए है या फिर आपने देखा होगा कि इस company ने इस company के साथ मिलके कोई काम start किया है जैसे Tata है Tata बहुत सारी company के साथ मिलके ने एक joint venture करती है ठीक है ना joint venture बोल और Tata एक education field में आ गया Tata education में भी है किसी से tie-up कर लिया मान लेते है Tata ने क्या करा किसी education company के साथ tie-up कर लिया और एक business trend किया तो Tata एक अलग person है एक education field वाला अलग person मान लेते हैं मेरे से tie-up कर लिया के online पढ़ाना है तो मैं एक अकेला person हूं तो मैं एक person हो गया Tata एक company हो गया हम दोनों ने बोला हाँ ठीक है हम करेंगे काम मेरे को पढ़ाना आता है आपको पैसे खर्चने आते हैं तो करते हैं काम तो दोनों मिलके काम कर रहे हैं तो उससे पता है क्या बोलेंगे हम उसको हम चार पांच छे नंबर मैं यहां लिख रहा हूं एसोशियेशन एसोशियेशन ऑफ परसंड जिसे एओपी बोलते हैं मैं फुल फॉर्म भी लिख देता हूं एसोशियेशन ऑफ हां यह नॉर्मली स्पेसिफिक पीरिड के लिए होते हैं जो जॉइंड वेंचर टाइप का होता है सर छे परसंड पता चल गया इसके बाद बगवान जी सरकार टेक्स हर किसी से लेती है आप सोचोगे ने कि इससे नहीं लेगा इससे नहीं लेगा हम तो एक बार को किसी को बक्ष भी देते हैं कि यार इससे क्या लेना क्या नहीं है आप देखोगे तो यार छोड़ो यार यह तो वैसे लेकिन गवर्मेंट हर किसी से टेक्स लेती है अभी गनेश चतूरती है मुंबई के अंदर बहुत धूमधाम से मनाये जाता है गनेश चतू तो उसे बोलते हैं artificial judicial person artificial judicial person मतलब कानून के नजरों में लौ के नजरों में वह एक वेक्ती होगा वो तो हम पे case नहीं कर सकता लेकिन हम कर सकते हैं देख रहे हो बगवान आपके उपर कभी case करने आएगा हम कर देंगे हम कैसे कर सकते हैं sir case भगवान के उपर पुजारी ने चंदा नहीं दिया, हम फुजारी केस करेंगे, हम फुजारी पर थोड़ी case कर रहें, बगवान के उपर कर रहे हैं engag है, ठीक है, तो इसका मतलब seven person हमारे गनीश भगवान और इसके अंदर कुछ भी आ जाएगा, जुडीशियल पर्सन तो सर पर्सन की डेफिनीशन देखा जाए न एक्जाम में बहुत मतलब पॉप्लर कोश्चन है एक्जामनर पूछता है कि बताईए पर्सन कितने टाइप के होते हैं उनको डिफाइन करिये तो मैंने तो डिफाइन कर दिया है आपको बस बुक के लेंग्वेज में पढ़ना है और समझना है पर्सन कितने होगे टोटल साथ अगर मैं अकेला काम कर रहा हूं बॉड़ी सिर्फ इंडिवीजवल मैंने रजिस्ट्रेशन कर वा लिया कंपनी सेक्ट में तो कंपनी अलग और मजे की बात देखो हर किसी का टेक्स का रेट अलग अलग है कंपनी का रेट 25 परसेंट है इसका पांच भी है दस भी है पार्टनर्शिप का 30 परसेंट रेट है टेक्स इसके बाद एस्सोशीएशन ऑफ परसन का अलग है आपका मुंसिपल डिपार्टमेंट का अलग सुप्षाथ लोगों को रखा अब हमें जो पढ़ना है ना टेक्स तो हमें तो सर इसका भी इंकम निकालना अना चाहिए इसका भी इंकम निकालना अना चाहिए इसका इसका सब आना चाहिए लेखिन बोला गया कि अभी आप second year में हो third semester में तो आपको थोड़ी छूट दी आपको सिर्फ इसी की income की जानकारी जादा से जादा दी जाएगी बाकी की नाम बता दिया गया how to calculate income इसके income को कैसे calculate दिया जाएगा आपके slayvers का part लेकिन पूछ रिया जाएगा बता ये person कितने होते हैं ठीक है तो मैं बाकी मैं बताऊंगा आपको कि इसको कैसे tax देना इसको कैसे tax देना इसको कैसे tax देना वो सारी बाते मैं आपको बताऊंगा लेकिन हम slayvers में पढ़ेंगे स्रिफ एक individual की सारी कहानी और कुछ पार्ट हम partnership firm का भी पढ़ेंगे ठीक है ना दो चीजह हमें पढ़ना है individual और partnership firm जब कभी भी मैं partnership firm बोलूँगा ना तो वहां पर दोनो बाते आ जाएगी या तो 1932 वाला हो सकता है या फिर LLP 2008 में registration हो सकता है वो दोनों में से कोई भी हो सकता है दोनों में फरक क्या है सर ये क्यों आया था LLP को एक limited liability एक limited word लगा सकता है LLP और partnership firm में A और B ने मिलके business किया तो वो सिर्फ partnership firm बोलेगा लेकिन जैसे A और B ने अप private limited सब्द का इस्तेमाल कर सकता है थोड़ा सा क्या होता है market में reputation बढ़ जाती कि company हम भी company है बस और कोई ज्यादा खासा फरक नहीं हो और number of partner बढ़ सकते हैं यहां पर number of partner restricted होते हैं कि 50 ही होंगे भाई law के हिसाब से यहां पर number of partner क्या हो सकते हैं ज्यादा हो सकते हैं यह फरक यह person में किस-किस को दिक्कत है person clear है क्या होता एक बार फटा-फट से हम देख लेते हैं कि person कितनी बार exam में पूछा गया ठीक है रहा एक्जाम में question आये वह अभी हम सिर्फ theory theory का part कर रहे हैं तो exam में person कितनी बार पूछा गया है यह देखिए मैंने जो data बनाया है मैं सिर्फ question question दिखा रहा हूँ answer तो मैंने बता दिया है यह आया हुआ है कि person section अब कोई बच्चा बोलेगा सर हम भी section याद करें मत करिये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है पर्सन कितनी बार पूछा गया हमारे exam में पूछा गया है 2010 में और regular और S.O.L. में भी पूछा गया और कई बार और आया हुआ है मैंने सारे data यहां पर लिखा नहीं है जितनी बार मुझे पता चल पाया है वही लिखा हुआ है पर्सन क्या कहता है जो कि अभी मैंने बता है अगर मैं बोलू S.S.C. या पर्सन क्या है एवरी S.S.C. एवरी S.S.C. इस आ पर्सन करेक्ट हो गई है ऐसा true false और आपके 5 नंबर के न स्टार्टिंग के 5 या 10 नंबर के आपके true false आएंगे कुछ या पूछा बोला जाता है कि सारे SSC पर्सन होते हैं लेकिन सारे पर्सन SSC नहीं होते हैं सही बात है बाई जितने भी SSC है वो तो पर्सन होंगे ही होंगे लेकिन सारे पर्सन की इंकम जरूरी नहीं है कि धाई लाग से उपर जाए तो पर्सन तो इस टाइप से हो सकता है तो यहां पर एक mistake कर दिया मेरे दिमाग से निकल गया मैंने इसको दो count कर लिया यह दोनों एक में count होता है ए ए ओ पी और बी ओ आई body of individual एक में count होगा एक रह गया मेरा एक दो तीन चार पांच इसको छे नंबर कर देते हैं ठीक है नहीं एक दो तीन यह हमारा चार पांच छे इसको छे नंबर कर देते हैं सात्वा एक मेरे दिमाग से माइंड से skip हो गया ह एच यू एफ हिंदू undivided family आपने 11th standard में भी पढ़ा होगा बीस्टी में कभी ने कभी सुना हुआ वाड है सर हिंदू undivided family क्या होता है यह family business होता है जिसके अंदर वो सारा काम करते हैं इस हिंदू undivided family के अंदर देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ हिंदू ही रहेगा इसके अंदर मुस्लिम को नहीं लिया जाता सिर्फ हिंदू को लिया जाता है और हिंदू undivided family के member बनने के लिए या तो उस family member के किसी male से शादी करनी होगी या फिर वहाँ पे born होना होगा या फिर legally कोई आपको उस family का member आपको adopt करता है तब आप उसके हिस्सा माने जाओगे इसका क्या फाइदा है सर हुएफ का फाइदा यह होता है सर यहाँ पे कि आप कई बार क्या होता है कि एक ही family business जैसे आपने देखा होगा अगरवाल वहाँ पे मम्मी भी बैठे हैं पापा भी बैठे हैं बेटा भी बैठे हैं सभी बैठे हैं सब के income को अलग-अलग determine करना बहुत मुश्किल हो जाता है तो वह क्या करते हैं अगर एक एक व्यक्ति निकालेगा तो धाई लाग धाई लाग धाई लाग रुपए अगर बोला जाए कि भाई हमें नहीं पता हम सरी पापा की income पे टेक्स लगाएंगे तो वह भी क्या हो गया गलत हो गया भाई मम्मी भ लड़का भी तो काम कर रहा है उस दुकान के अंदर तो इस केस के अंदर बोला गया भाईया तुम काम कर रहे हो एक तरीके से हुएफ आप देखना कभी भी दुकान के आगे संस ब्रदर्स इस टाइप वर्ड इस्तमाल होते हैं वो क्या होते हैं हुएफ उसमें क्या benefit मिलत इसके पाइब लोकल अथारिटी और आटीफिशल जुडिशियल पर्संट ठीक है समझ में आई बात आपको मैंने वही चीज यहां पर आपके आपने देखा बोर्ड पर के कौन-कौन है भाई एक तो आपका यह हो गया आपके बाद इसके बाद कहता आप फर्म मतलब पार् आपका जो भी लॉक के अकॉर्डिंग हम मानते हैं ठीक है उसके बाद सर इसका पढ़ने का मैं आपके नोट्स डालूँगा इसमें आप बुक लेंगे बुक में भी आपको बड़े अच्छे से डिफाइन होगा यहां पर भी सबको लगभग लगभग बस लिख दिया है औ और यहां पर सेक्शन डिफाइन कर दिया तो कोई दिकत नहीं होने वाली आपको